जब मैं अभी जेल में था, तो इन्होंने कई तरह से मुझे परताडित किया, इन्होंने मेरी दवाईयां रोक दी, मैं 20 साल से serious diabetes यानि शुगर का मरीज हूँ, पिछले 10 साल से मुझे रोज इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं, रोज मेरे पेट में चार बार इंजेक्शन लगते हैं, जेल में इन्होंने कई दिन मेरे इंसुलिन के इंजेक्शन बंद कर दिये, मेरी शुगर 300, 3700 तक पहुंच गई, इतने दिन तक शुगर इतनी हाई रहे, तो किड्नी और लिवर खराब हो जाते हैं, पता हैं यह लोग क्या चाहते थे, इन्होंने ऐसा क्यों कि जेल में मैं 50 दिन था, इन 50 दिनों में मेरा 6 किलो वजन कम हो गया, जब मैं जेल गया तब मेरा वजन 70 किलो था, आज 64 किलो है, जेल से चुटने के बाद भी वजन नहीं बढ़ रहा, डॉक्टर कह रहे हैं कि यह शेरीर में किसी बड़ी बिमारी का भी संकेत हो सकता है, कई टेस्ट करवाने की जरूरत है, मेरे यूरिन में भी किटोन लेवल बहुत ज्यादा हो गया है, परसों मैं सरंडर करूँगा, सरंडर करने के लिए लगबग दो पहर तीन बज़े अपने घर से निकलूँगा, खो सकता है यह इस बर मुझे और ज्यादा प्रतारित करें, ल आप खुश रहेंगे, तो आपका केजरी वाल भी खुश रहेगा, मैं बेशक आपके बीच नहीं होंगा, लेकिन आप चिंता मत करना, आपके सारे काम चलते रहेंगे, मैं चाहे जहां रहूं, अंदर रहूं, बाहर रहूं, दिल्ली के काम नहीं रुकने रूँगा, आपक बताल, फ्री दवाईयां, इलाज, महिलाओं के लिए फ्री बस्यात्रा, 24 घंटे बिजली और भी सारे काम चलते रहेंगे, और लोट के हर मापहन को हर महीने हजार रुपे देने के भी शुरुआत करूंगा, मैंने हमेशा आपके परिवार का बेटा बन के अपना फर्ज न मांगना चाहता हूं, मेरे माता-पिता बहुत बुजूर गया है, मेरी माँ बहुत बिमार रहती है, मुझे जेल में उनकी बहुत चिंता रहती है, मेरे पीछे से मेरे माता-पिता का ख्याल रखना, उनके लिए दुआ करना, भगवान से प्रार्थना करना, दुआ में बड मेरी पत्नी सुनीता बहुत मजबूत हैं उन्होंने जिन्दीगी के हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया है जब मुश्किल वक्त आता है तो पूरा परिवार एक जुटो जाता है आप सबने मुश्किल वक्त में मेरा बहुत साथ दिया है हम सब मिलके तानाशाही से लड़ रहे हैं देश को बचाने के लिए यदि मुझे कुछ हो जाए यदि मेरे प्रान भी चले जाएं तो गम मत करना आपकी प्राथनाओं की वज़े से ही आज मैं जिन्दा हूँ और आगे भी आपका आशिरवाद मेरी रक्षा करेगा आंत में बस ये कहना चाहता हूँ भगवान ने चाहा तो आपका ये बेटा बहुत जल्द वापस आएगा जैहन